तो दोस्तों आपको स्वाव आज है हमारे चानल टेक्निकल यूदिश में तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ दों चैनल लांचो किया हो फों मोटर रवला फ्यूजिन प्लस के स्प्रेशिट के यह फोन अचा है कैसा है आपको लेना चाहिए या नहीं तो मैं आपको सभी पताऊंगा इस वीडियो में तो चल्य इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो पहले मैं आपको वादा दाथा मोटोुर रिव्जन अ करें प्लेस के स्पेसी पिचिक ताइब है अफोन ग्युंग करें तो इस मैं को मिल जाता है nैप लगनसे 13 जी जो कि इसमें आपको 64 में अगाप किसल के kod camera मिल जते हैं और 16 मेपकिसल का pop-up selfie camera भी मिल जाता है इस phone में आपको 5000 mAh के battery turbo charger भी मिल जाता है मतलब fast charger भी आपको मिल जाता है इस phone के साथ में और इस phone की इस phone की battery की बात करें तो बैटरी 5000 mAh होने करें यह phone थोड़ा heavy है अगर इस phone की weight की बात करें तो मुझे लगता है at least यह phone इस range में सबसे भारी phone है इस phone का weight लगबग 210 ग्रैम है जो की बहुत जादा होता है मुझे लगता है यही थोड़ा down point है नहीं तो इसमें आपको सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा specification मिल जाते है यह phone launch यह phone launch आज ही हुआ है और यह cell पर बहुती जल्दी जाने वाला है तो आप अगर motor वाला लवर से तो आप इस phone के पास जा सकते हैं लेकिन लेकिन इस phone के कमी के बात करें तो इसमें आपको इतना खास भी प्रोसेसर नहीं मिलता और इतनी खास भी रिफ्रेश स्क्रीन के उपर रिफ्रेश रेट नहीं मिलता लेकिन इससे अच्छा मैं आपको सजेस्ट करूँ सो सतर हजार की आप X2 के पास भी जा सकते हैं इससे अच्छा आप इसके पास Realme 6 6 Pro के पास भी जा सकते हैं नहीं तो आपके लिए बहुत अगर आप IPS LCD पोको लवर से पोको एक्स्ट बहुती अच्छा उप्शन रहेगा आप पोको एक्स्टू के पास भी जा सकते हैं पर लेकिन अगर आप मोटरोल लवर से यह इस फोन के स्पेसिफिकेशन गंदे नहीं है लेकिन ठीक ठाक है इतने अच्छे तो नहीं कहेंगे क्योंकि अगर आ लाइट वेट फोने मतलब इतने लाइट तो नहीं लेकिन ठीक ठाक लाइट फोने तो मैं आपको मिलता है से गलूड़े में आपने अभी देख हमारी चनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब किजिए साड़ा बेले करता पदी जहां हमरी उडिव्व सबसे पहले लाइट